अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट नंबर सिक्स जो कि है एक नया यूनिट और इस यूनिट का नाम है Children Literature in Pakistan. सो, हम सबसे पहले देखेंगे कि हमें यूनिट नंबर सिक्स में कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो गो थ्रू करने हैं और मैं आपको छोटा सा ओवरव्यू दूंगी कि इन टॉपिक्स के अंदर हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले जो हमारे पास टॉपिक आ रहा है उसका नाम है training teachers to use critical literacy in early years. अब ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके अंदर हम थोड़ा सा इंटरनेशनल लिटरेचर को रिव्यू करेंगे और उसके बाद हम pakistan में देखेंगे कि क्रिटिकल लिटरेसी के अंदर pakistan में ऑलरेडी क्या काम हो चुका है। जब हम क्रिटिकल लिटरेसी की बात करते हैं तो उसका मतलब ये है कि हर ज़बान में जो ज़बान के बनाने वाले लोग होते हैं उनके मेन टीचर्स होते हैं, उस ज़बान के मेन क्रिएटर्स होते हैं और उस पर रिसर्च करने वाले लोग होते हैं। उन्होंने उस ज़बान में तख्लीक हुई हुई कहानियों को, उनकी नज़मों को क्रिटिकली कैसे रिव्यू किया है, क्या देखा है और जो आज के हमारे हालात व वाक़यात हैं, हमारा जो आज का माशरा है उसमें रहने वाले मुख्तलिफ़ इंसान हैं, जो लिटरेचर इन इंसानों को ही तो डिस्क्राइब करता है, यही तो बताता है कि हम कौन लोग हैं और हम में क्या फ़र्क है। तो उस लिटरेचर को क्रिटिकली देखना, उसको समझना कि कैसे क्रिटिकल लिटरेचर जो है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है ज़माने के साथ साथ, तो ये हम पहले इंटरनेशनली देखेंगे और फिर हम देखेंगे pakistan में कि इस पर ऑलरेडी काम क्या हो चुका है। उसके बाद हमारे पास जो अगला टॉपिक आता है इसके अंदर वो आता है reading preferences of children. Specifically हम इसमें ये देखेंगे कि हमारे पास जो बच्चों का लिटरेचर उर्दू में अवेलेबल है और pakistan में अवेलेबल है, बच्चों की प्रेफरेंस क्या है उस लिटरेचर के बारे में, किस किस्म का लिटरेचर यहाँ उर्दू में अवेलेबल है, कितनी हमने उर्दू के लिटरेचर में बच्चों की उम्र के हिसाब से आ, बदलते हुए ज़माने के ट्रेंड्स के हिसाब से लिटरेचर में ऐड ऑन किया है, क्या बच्चों की इस ज़माने के हिसाब से कहानियाँ मौजूद हैं, हमारे पास जो सबसे लेटेस्ट कहानियाँ मौजूद हैं वो किस किस्म की कहानियाँ हैं और बच्चे उसे प्रेफर क्यों करते हैं या कुछ कहानियों को प्रेफर क्यों नहीं करते। उसके बाद आखिरी टॉपिक जो है इसी यूनिट का वो है Urdu literature for children. Urdu का किस किस्म का लिटरेचर हमारे यहाँ मौजूद है। डेफिनेटली हमारे यहाँ उर्दू के लिटरेचर को जब हम देखेंगे तो कुछ लिटरेचर वो भी है जो प्री पार्टीशन है, pakistan के बनने से पहले है। उर्दू में जो हमारे पास बच्चों की कहानियाँ हैं उनमें हमें लार्जली क्या ट्रेंड मिलते हैं, कहाँ हमारे बीच में एक बहुत बड़ा गैप आ गया है जिसमें बच्चों के लिए किसी भी किस्म का अदब तख्लीक नहीं हुआ या जो अदब तख्लीक हुआ आ, वो एक ही स्पेसिफिक डायरेक्शन में था। और इस वक्त हमारे पास उर्दू लिटरेचर की तरक्की के लिए क्या कोई एजेंडा मौजूद है, क्या कोई ऑर्गेनाइजेशंस मौजूद हैं जो बच्चों के उर्दू लिटरेचर के ऊपर काम कर रही हैं। क्योंकि आप जानते ही हैं कि किसी भी ज़बान के ज़िंदा रखने के लिए उसमें लिटरेचर का होना बहुत ज़रूरी है, आ, उसमें नज़मों का होना ज़रूरी है, उसमें गज़लों का होना ज़रूरी है, उसमें फ़ोक टेल्स का होना ज़रूरी है, उसमें कहानियों का होना ज़रूरी है। तो हम ये देखेंगे कि हम जो अपनी अगली नस्ल को उर्दू ज़बान देने जा रहे हैं।
उर्दू ज़बान के लिखने वालों ने उन बच्चों के लिए क्या काम किया है कहानियों में, उनकी नज़मों में, आ, उनके इस ज़बान में उनके तख़य्युल को बेहतरीन बनाने के लिए या परवान चढ़ाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हम उर्दू लिटरेचर फॉर चिल्ड्रन के अंदर स्टडी करेंगे और एक इसका रिव्यू लेंगे।